आप देख रही हैं लाफ दिस्ट्रोलजी लग जाएगा जानिये पूरा विश्लेशन आप देख रही हैं लाफ दिस्ट्रोलजी रबश्कार मैं हूँ आचारे सती शबस्ती आपका बहुत स्वागत करता हूँ लव दिस्ट्रोलजी में लब दिस्ट्रोलजी में आपके अपने जीवन में प्यार भरा जाता है लब दिस्ट्रोलजी में आपको आपसे मिलवाया जाता है लब दिस्ट्रोलजी में सत प्रतिशत आपको जिदाया जाता है लब दिश्टालजी में आपके जीवन में शादी के पहले शादी के बाद की हर समस्या का समाधान किया जाता है यहां रिस्तों को बाखो भी दिखा जाता है रिस्ता Marital life का हो सादि सुधा जीवन हो पारिवारिक life हो दामपतिक life हो या तम्हारी love life हो या relationship हो या रिस्ता किसी भी स्वरूब का हो बिटियार दमात बेटा और बहु या स्वयम की बरिस्तती बच्चे बिगड़ रहे हो, बात नहीं मान रहे हो, जो तुम चाहते हो वो नहीं हो रहा हो और सब अविवस्थित हो गया हो रिस्ता कोई भी, नाता कोई भी, सम्मंध कोई भी, बिगड़ने पर एक ही स्थान है जो काम करता है वो है Love with Austral जी यहां कितने लोग ठीक हो चुके हैं जानना चाहोगे यहां ठीक हो चुके हैं अभी तक 20 सालों में 21 लाख लोग और सक्सेजरेट यहां का सक्सेजरेट है 95% प्लस और यह साब दिनन पर जा रही है कुछ दिनों से यह यात्रा अन्यान प्लेटफॉर्म पर चलती हुई टीवी, रेडियो, पेपर, न्यूज पेपर, मैक जीन, इत्याद पर चलती हुई कुछ सोसल मीडिया पर भी चल रही है कुछ ही दिनों में हमने सोसल मीडिया पर भी अगर हम सिर्फ यूट्यूब की बात करें तो यहां क्लोस्टू मिलियन होने वाले है एक मिलियन हम कम्प्लीट होने वाले है यह यात्रा इस परिवार में, इस कुटुम्ब में इतने सारे लोग हो गए है, उसके पीछे एक ही कारण है सामने से प्यार बहुत है आपका प्यार, आपका सहीयोग, आपका सवहार्द नरंतर मिल रहा है ओपन प्लेटफॉर्म पर हम रोज कहते हैं कि अनेकों लोग फैदा पा रहे हैं और रोज लोग पा भी रहे हैं हर एक बिक्ती, जितने भी लोग जुड़े हैं उन में से एक सिंगल बिक्ती भी ऐसा नहीं जो मुझे कहें कि मेरे को कोई भी फैदा नहीं हुआ क्यों? जिकि ऐसा कहने वाला बिक्ती है ही नहीं और अगर है, तो मैं उसे निवेदन करूँगा कि साहब हम आपके काम के नहीं आप कहीं और देखें ये बिशे, ये सब्जेक्ट, ये पाट साला, ये कक्षा, ये एजुकेसन सेंटर सबके लिए नहीं है सच्चे प्रेमियों के लिए है जो प्यार में सरवस्व देना और लेना जानते हैं जिन्हें हर हाल में अपने जीवन में प्रेम चाहिए जिनोंने सीखा है, समझा है, जाना है कि प्रेम में क्या अबशक्ता और क्या जरूरते होती है उनके लिए ये ये अलग समदाय बन चुका है अलग संपरदाय बन चुका है और ये बहुत बाखो भी चल रहा है यहां पर इतने सारे लोग कैसे लाभानमित होते है इतना बड़ा परसंटेज कैसे है जहां बाकी जुकों पर 12-15 परसंट का सक्सेजरेट यहां 95 कैसे क्योंकि यहांगी तावेद, पुरार, शास, उपने सब बड़े-बड़े करन्तों पर रिसर्च होता है उन पर रिसर्च करने वालों की संख्या चार हज़ार लोगों की है हम अलग-अलग भाशाओं पर काम करते हैं हिंडी, अंग्रेजी, तमिल, तेलगू, कंड़, पंजाबी, गुजराती, मराठी, बंगाली, उडिया, आसामेस्थ, भोचपुरी, मैथिली ऐसी साइड ही कोई भाशा होगी इंडिया की जिस भाशा पर हम काम नहीं कर रहे हैं अलग-अलग भाशा पर, अलग-अलग संपरदायों पर, अलग-अलग सिचिवेशन्स पर हम काम कर रहे हैं हम रिस्तों को पूरी तरे से सम्हाल कर सुविवस्तित कर आपके सामने देनतर परुस्ते हैं आज हम कह रहे हैं कि आपको तंत्रमंत्र पूजा अपाठ ये ग्यनुस्ठान जब तब किसी चीज की आपशक्ता नहीं अगर आप बहुत भटग चुके हैं इन सब चीजों में बहुत चक्कर काट चुके हैं मुल्ला मौलूवी तांतुरिक मांतुरिक पंडित कुजारी पाधा भात्मा संत अमलात्मा दुनिया भर के आडम बरियों के चकर चुके हैं बस सावधान अब आपका काम होने बाला है। ब्रह्मा, विश्णू, महेश कहते हैं ये सब संकक्ष हैं गुरू के पूरे विश्ट की शक्ती एक तरफ, गुरू की शक्ती एक तरफ, तुम्हारी शद्धा और विश्वास की सक्ती एक तरफ। दुखी होने से नहीं, परिशान होने से नहीं, नगेटिव होने से नहीं, उल्टा सिथा सोचने से नहीं, सब कुछ बरबात करने से नहीं, बस आगे बढ़कर चीज कुछ कर रही है एनरजियों को, शक्तियों को समझने की कोशिश करें कुछ बह रहा है तुम्हारे आसपास बस तुम नहीं समझते इतनी सितुबात है तुम नहीं जानते इतनी सितुबात है पानी को अतिसे पतला कर दिया जाए या अतिसे मूटा कर दिया जाए एक अवस्था में पानी तैरने लग जाएगा उड़ने लग जाएगा और दूसरी अवस्था में पानी सितिल होकर बर्फ बन जाएगा आपका हीटर और आपका फ्रिज यही तो करता है रिसर्च आपको हमेशा फाइन सिच्वेशन पर लेकर के आती है एक दम पर्फेक्शन पर खड़ा करती है रिसर्च इसे कहते हैं जब हमने पहली बार टेली फोन को पकड़ा उसका साइज और उसका आकार भिकार कुछ और था और आज हम कहां करें हैं इससे पता चलता है हम हिंदुस पानियों में कहानियों में चीज़े बढ़कर रहे गई और एवरोट को देखिए वहां लोग रिसर्च करते हैं हर बार कुछ नई चीज़ों का सोध करते हैं जब तुम दुनिया को जानने की कोशिश करोगे तुम हार जाओगे जब तुम खुद को जानने की कोशिश करो तुम जीत जाओगे तुम क्या करते हो तुम गलती कहां करते हो पता है तुम गलती करते हो खुद की कमियों के बारे में जानना ही नहीं चाहते तुम तो खुश तब होते हो जब तुम्हें कोई कह रहे अरे रे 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 ये तो कितने ही अच्छे आप तो हवा भर दी गई आपके अंदर आप तो गुबाडा बन गए फूल के अरे रे रे ये तो कितने ही बिचारे तकलीफ में है इन्हों तो कितना ही संगर्स उठाया है जीवन इन्हों तो अपने इन्हों ने अपने जीवन में कितनी मुसीबते उठाई है रे बाप रे बाप बस तुम तो रोने लग गए तुम तो परिशान हो गए अरे सावधान इन चीजों में पढ़ में जाना चोकि ये तुम्हें और सर्वनास की उर ले करके जाएंगी तुम्हें समाप्त करेंगी ध्यान रखना हिंदुस्तान में बैद है, पुरान है, शास्त रहे, नधियां है, देवता है पूरा बिश्व है, फिर भी हिंदुस्तान गरीब इसलिए है हम अकर्मन में हैं, हम वही सुनना चाहते हैं जो हम बने रहे हैं हम वही सुनना चाहते हैं जो हम कभी थे हम वही सुनना चाहते हैं जो हम नहीं होना चाहते हम वही सुनना चाहते हैं जो हम कभी नहीं बनना चाहते हम बनना कुछ और चाहते है और हम सुनना कुछ और चाहते हैं ये चीजे मैच ही कहां कर रही अरे जरह समझने की कोशिश करना तुम्हे कोई अच्छा कहे तब तुम खुश मत होना तब तुम्हे कोई बुरा कहे तब तुम खुश होना तुम्हारी कमिया निकालने वाले को सर्वस्रेष्ट मानना जो की भाई तुम्हारी कमिया निकालने वाला तुम्हें स्रेष्ट बनाना चाहता है जो तुम्हें दिन भर गालियां देता हो उसके से प्यार करने की कोशिश करना वही है विस्तो का पहला इंसान जो तुम्हें स्रेष्ट बनाएगा क्यों? योगि तुलसी बाबा कहते है निंदक नियरे राखिये आंगन कुटी चवाए कैसे उसको पास रखे? कहते हैं साथ आंगन कुटी चवाए बहुत अच्छा घर मकार बना कर उसको दीजे स्रेष्ट तुम बस्थाओं में रखिये उसे इश्वर तुल्लि मानिये उसे क्योंकि वो तुम्हें स्रेष्ट करने की कोशिश कर रहा है हाँ हमने बच्पन में पढ़ा है बच्पन में सुना है गुरु कुम्भार सिक कुम्भ है गड़ी-गड़ी मारत भोट अंदर हाथ सवार दे और बाहर मारत चोट कुमार को देखा है बिट्ती का वरतन बनाते हुए पीट-पीट के पीट-पीट के वो सेप देता है आकार देता है और बढ़ियां संदर घड़ा बनाता है बस इस बात को समझने की कोशिश करना Self Analysis की आवशकता है स्वयम को जानने की नीद है स्वयम की गल्टियों को समझने की आवशकता है स्वयम के बारे में चिंतन करने की जुरत है क्यों कोई हमें छोड़कर जा रहा है क्यों कोई हमारा नहीं हुआ क्या ऐसी कारण है, कौन सा ऐसी बात है जिसमेजे से ये सब कुछ खराब हो रहा है और ये सब तुम्हारे अंदर है ये सब तुम्हारी वजे से है ये सब कुछ का कारण तुम स्वयम हो, बस जैसे ही ये बार पता चलेगी, वैसे तुम जीत चाओगे वैसे तो कोशिश करो इन सब चीजों की नहीं तो नमबर लिखने से सब चीजे ठीक तो हो ही जाएंगी पर प्रयत न करो कुछ चीख भी लो कुछ समझ भी लो ताकि तुम्हारा जीवन सच में ठीक हो जाए एक बार सब कुछ पा लेने के बार फिर कभी छूटे ही ना ऐसा बन जाओ ना तब तुम्हें कुछ सिखाता है कोई तब तुम्हें कोई इसकुछ समझाता है तुम बहे जाते हो तुम समझ नहीं पाते बस वहीं गड़बड करते हो चलो अब थोड़ी समझतार हो जाओ मैं तुम्हें लेकर चल रहा हूं सीदह उपाए की और पोस सारी बातें नहीं समझाता मैं तो सिर्फ उस बातों पर जोर देता हूं जसे तुम्हारा जिमन और बहतर हो जाए और तुम सच में अपने प्यार को पाजाओ है ना चलो सिधा तुम्हें उपाय को और लेकर के चल रहा हूँ उपाय की और लेकर के चले उपाय बताएं उसके पहले आपके बीच का एक उन भोले रहे हैं वाइस मैसेश प्लीज प्रणाम गुरुजी यह सब आपके अशिरवात से हो पा रहा है गुरुजी बस मुझे मेरा दीपक चाहिए मुझे मेरा प्यार चाहिए गुरुजी आपके सहारे बीना आपके अशिरवात में न मेरी तो दुनिया युचरते दिखाई दे रही थी मुझे पर आप में मुझे अग सहारा दिखा भवान शीव ने मुझे बस यह इरा दिखाई थैंक यू सो मछ गुरु जी थैंक यू सो मछ एस जो बचा है वो भी तुम्हारी शद्धा और विश्वास से होगा गुरु चरणों में उन्राग रखे गुरु के परती और शद्धावान हो जाए इधर धर की चीजे देखना बंद कर दीजे बिल्कुल एक आकी हो जाएए एक गुरू, एक पती, एक पिता होना जीवन को स्रेष्ट बनाता है अधिक्तम होना जीवन को नर्गतुलि बनाता है स्रेष्ट बनने की कोशिश केजे आप जीद जाएंगे सीधा उपाय को और लेकर के चल रहे हैं उपाय की बात कर लेता है आज हम कह रहे हैं कि चुपचाप ये नमबर लिख देने मातर से आपके जीवन में बहुत सारी सुबदाएं अपने आप बन जाएंगी प्यार, घर, संसार, परिवार, शादी, विवाह ये सब तो ठीक होगा ही बरकत बढ़ेगी, घर में सुख बढ़ेगा धन बढ़ेगा, वैभो बढ़ेगा, संपत्ती बढ़ेगी अधित्तम सुख का अलाब होगा और जीवन स्रिष्टतम होने लग जाएगा चुपचाप बिना किसी को बताए बिना किसी को कहे आपको ये काम करना है अब आपको करना क्या है? अपने बेड में जो आप सोते हो उसमें चार जगे ये नमबर लिखिएगा आपको नमबर क्या लिखना है? आपको लिखना है 4-12-27-9 ये नमबर पहले एक कोने के सिरहाने में लिखिएगा जैसे ऐसा चौकोर बिड होता है हो सकता है कि एक कोना उसका दिवाल के सहरे हो वहाँ आपना पहुच पा रहे हो कोई बात नहीं बिल्कुल दिवाल के बात से जहां से स्टार्ट होता है उस जगे लिखे फिर उसी सीध में जाके अंत में लिखे फिर उसके बाद वहीं से जहां स्तुरवात होती है वहां लिखें फिर लास्ट में लिखें और उसके बाद फिर से वहीं दिवाल के अंत में जाकर करके लास्ट में रखते हैं चार जगे, दो इधर, दो इधर, आपको चार जगे ये नमबर लिखना है, ये नमबर लिखने के लिए आप कोई भी sketch pen या किसी भी प्रकार का pen इस्तेमाल कर सकते हो, एकदम कोई दिक्कत नहीं, बस इस नमबर को लिखने के पहले, तुलसी, बिलपत्र, द्यान से समझेगा, तुलसी, बिलपत्र, पीपल का पत्ता, बरगत का पत्ता, आम का पत्ता, या कोई भी, ये पांच में से जो भी पत्ता आपको अबलेवल हो जाए, उसको कस के जहां पर लिखना है, वहां पर उस पत्ते से रगणना है, पहले फिल लिखना है, एक बार, और जितनी बार आप लिखते जाएंगे उतनी बार अपने पार्टनर का नाम लिखते जाएंगे ध्यान से समझने की कोशिश करना चाहे इस्त्री हो या पुरुष हो उसके प्यार का, उसके शाथी का उसके पार्टनर का, उसके पती या पतनी का जो सही स्थान होता है वो सेया सुख होता है सेज सुख कहते हैं इसे वहां लिखने से आपके जीवन में उस संदर्भ में प्यार कौन से संदर्भ में? विवाह के संदर्भ में सवभाग के संदर्भ में, प्रेम के संदर्भ में हरदे के इस परश के संदर्व में बुलाब बढ़ता रहेगा और अनीमित बढ़ेगा इतना कि जो सोच नहीं सकते लेकिन पूरी शद्धा से करना पूरी पिश्वास के साथ करना ये उपाई किसी भी दिन किया जा सकता है किसी परिस्ति में, किसी भी इस्तिती में, किसी भी टाइम किया जा सकता है पुरी मन से, पुरी शद्धा से, पुरी विश्वास के साथ करना तो मस्कुराओ, संदर बनो, हरा आधे कटे में पढ़ाम करके पानी पीना अपना बहुत ख्याल रखना, रोना मत, परसान मत होना, नेगेटीब मत होना उल्टा सिदा बिल्कुल मत सोचना, प्रिवेस लाइट नहीं बता ना, पैसो का आधर बदान बिल्कुल नहीं करना और ध्यान रहे, भ्रमित मत हो न, मेरा कोई भी नंबर देता है, मेरे बारे में कोई कुछ भी कहता है, आख कान नाक बंद रखे, जो कि दुनिया है, बिश्व है, पता नहीं क्या कुछ कहेगा, जाकी रही भावना जैसी, प्रभवूरत देखी, दिन जैसी, जिस भावना से, जिन आखों से देखता है, उसे वैसा ही दिखाई पड़ता है, मेरा कोई भी नंबर, जो यहां दिख रहा है, इसके इलावा नहीं दिया जाता, तो क्रपया, इनहीं नंबरों पर विश्वास करें, किसी भी प्रकार का आर्थिक लेंदें के टाइम पर, सती सवस्तिय, स्ट तो हमारे बच्चों को बहुत समझाना नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी बीच बीच में मैं आदत से मजबूर हूँ, क्या करूबत दूर मैं हूँ, आदत से मजबूर, खुश रहो, मस्कुराओ, अच्छा बनने की कोशिश करना, तुम अपना ध्यान रखो, मैं तुमहरा भी लख रहा हूँ, ओम नमस्षिवाए